हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 9 English 2.4 the fall of Troy. Dear children, the fall of Troy का पार्ट 1 हमने समझा दिया है। अब इस वीडियो में हम इस चैप्टर का पार्ट 2 देखने वाले हैं। तो ये पार्ट 2 शुरू करने से पहले हम पार्ट 1 के बारे में थोड़ी सी जानकारी दे देते हैं कि पार्ट 1 में आप लोगों ने ये देखा कि the fall of Troy मतलब Troy, Troy एक सिटी है, Troy ओके जो मॉडर्न टर्की है, तो उसका विनाश, ठीक है, कैसे हुआ था। और Troy सिटी का जो प्रिंस Paris था वो ग्रीक की क्वीन Helen को भगा कर ले आया था अपने लिए, ठीक है, Troy के लिए, Troy जो सिटी है, ओके। तो इसके लिए ग्रीक और Paris, ग्रीक और Troy के बीच घमासान युद्ध हुआ 10 सालों तक। हमने पार्ट 1 में ये देखा। तो इस युद्ध में, अ, Troy का जो Troy की तरफ से हेक्टर मारा गया। हेक्टर कौन था बच्चों? हेक्टर Paris का बड़ा भाई था, ओके। और ग्रीक की तरफ से एक्लिस मारा गया था। तो अभी भी युद्ध चालू है। चलिए पार्ट 2 में हम देख लेते हैं कैसे क्या होता है, Troy का विनाश कैसे होता है। कि Troy सिटी ने गलत काम किया था, किसी दूसरे की रानी को बहका फुसला के वो अपने यहाँ लेकर आया था, ठीक है। इसके लिए Troy का विनाश होना, डिस्ट्रॉय होना बहुत ही ज़रूरी था। तो आइए देख लेते हैं ये लोगों ने कौन सा ट्रिक लगाया है ग्रीक वालों ने। At last Troy was taken not by force but by a trick. देखो लास्ट में Troy, Troy को ले लिया गया, मतलब Troy के ऊपर कब्जा कर लिया गया, ज़बरदस्ती नहीं, कोई ट्रिक ये लोगों ने अपनाया। ग्रीक वालों ने ना एक बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक अपनाया था। चलिए आपको आगे पता चलेगा वो ट्रिक क्या थी, जिस ट्रिक की वजह से पूरा का पूरा Troy सिटी को एकदम डिस्ट्रॉय कर दिया गया। Got it? It was the cunning Odysseus who thought of a plan to obtain the victory. विजय प्राप्त करने के लिए ग्रीक का बहुत ही चालाक एक, अम, इंसान था ओडिसियस नाम का, उसने एक प्लान किया। ठीक है चिल्ड्रन, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही होगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सॉरी बीच में बोलने के लिए। Let us build a great wooden horse, he said, big enough to hold men inside it, and let some of our best fighters hide in the horse. तो जो ओडिसियस था, जो बहुत चालाक आदमी था ग्रीक का, उसने क्या बोला? उसने कहा, he said, उसने बोला कि चलो लकड़ी का बड़ा सा घोड़ा बनाए, big enough to hold man inside it, इतना बड़ा कि उसमें, उसमें कई आदमी आ सके। Okay, let some of our best fighters hide in the horse. इसमें अपने हम कुछ बेस्ट फाइटर्स को इसके अंदर छुपा सकें। Then let us burn our tents and pretend to sail away in our ships. और इसके बाद बहाना करें, चलो हम बहाना करें, अप-, हम अपने टेंट को जला दें और प्रिटेंड करें, नाटक करें, बहाना करें कि हम अपना शिप लेकर यहाँ से चले गए हैं।
Okay, but instead of sailing away we will return in the night. But दूर जाने से हम यहाँ से रवाना होने के बदले रात को वापस भी आएंगे। आई बात समझ में? मतलब क्या, इसका एक चालाक आइडिया ये था, कनिंग आइडिया ये था कि हम एक बड़ा सा लकड़ी का घोड़ा बनाएंगे, उसके अंदर अपने खास खास फाइटर्स को छुपाएंगे, रखेंगे, कई उसमें आदमी उसमें घुस सके ऐसा हम बनाएं, और, और Troy सिटी वालों को हम ये दिखाएंगे कि हम लोग यहाँ से भाग गए हैं और अपना जो टेंट हम लोगों ने उनके गेट के सामने लगाया है वो जला दे, तो ये लोग सोचेंगे कि, कि ग्रीक डर के भाग गए। ये सब आइडिया इसने लगाया ओडिसियस ने, जो ग्रीक का था, ठीक है। When the Trojans are asleep we will attack the city and burn and kill. उसका आइडिया ये था कि Troy की नज़रों में हम यहाँ से भाग जाएं, लेकिन हम भागेंगे नहीं, हम यहाँ से थोड़ी ही दूर पे रहेंगे और छुपे रहेंगे, रात को हम वापस आएंगे Troy सिटी पर अटैक करने के लिए, ठीक है। तो सुनिए, when the Trojan are sleep, जब ट्रोजन, ट्रोजन मैंने बताया था, ट्रोजन वो Troy सिटी में रहने वाले को यहाँ पे ट्रोजन कहा जा रहा है, ठीक है। तो जब पूरी ट्रोजन्स सो जाएगी तो हम लोग सिटी पे अटैक करेंगे और उनको जलाएंगे, मार डालेंगे, ये सब काम करेंगे, ठीक है। क्योंकि दस सालों से लोग लड़ाई कर रहे थे, कुछ हासिल नहीं हुआ था, इसके लिए कुछ बड़ा ट्रिक अपनाया गया, ग्रीक वालों ने ऐसा किया। The Greek leaders decided to follow the advice of the wise Odysseus. The Greek leaders, Greek leaders, Greek के जो कई लीडर थे, बहुत सारे लीडर्स थे, उन्होंने डिसाइड किया इन ओडिसियस का ये जो एडवाइस था उसको फॉलो करने के लिए उन लोगों ने डिसाइड कर लिया। So great horse of wood was made by a skillful engineer and the greatest greatest heroes Menelaus, Odysseus himself and other enter it. यहाँ तक हम पहले देख लेते हैं। तो इसलिए ग्रेट हॉर्स, एक बड़ा सा लकड़ी का घोड़ा बनाया गया, बहुत अच्छा, बहुत ही कुशल इंजीनियर के द्वारा ये बनाया गया। इसमें जो है ग्रेटेस्ट जो महान महान जो हीरोज़ थे, जैसे कि मेनेलस, मेनेलस तो इसी की वाइफ हेलन थी, मेनेलस, ओडिसियस खुद भी इसके अंदर आ गया, और भी, और भी कुछ खास खास लोग इसके अंदर घुस गए, घोड़े के अंदर, लकड़ी का घोड़े के अंदर वो लोग घुस गए। The last man to go in behind the architect himself who knew the secret of opening and shutting the entrance. और लास्ट में वो खुद, वो जिसने इस घोड़े को बनाया था वो भी घुसा इसके अंदर, क्योंकि वही वो सीक्रेट जानता था कैसे इस घोड़े को खोलना है, कैसे घोड़े को बंद करना है, मतलब कैसे एंट्री करना है, कैसे, कैसे एग्जिट करना है। अब लोग अंदर, अंदर तो घुस गए थे, बाहर कैसे निकलेंगे, ये सारी जानकारी उस आर्किटेक्ट को ही था जो इसको बनाया था। ओके, आगे चलते हैं।
Uh, that evening the Greeks burned their tents and sailed away in their ships, but they did not go very far. That, देखो, that evening, उस शाम, the Greeks burned, उस शाम ग्रीक, ग्रीक के, के लोगों ने अपने टेंट को जला दिया। And sailed away in their ship, और शिप लेकर वहाँ से रवाना हो गए। But they did not go very far, वो ज़्यादा दूर नहीं गए थे। Only one man was left behind to persuade the Trojan to drag the horse into their city. और एक ग्रीक को छोड़ दिया गया वहाँ पर परसुएड करने के लिए, परसुएड मतलब मनाने के लिए, अपनी बात को राज़ी करने के लिए ट्रोजन्स को, मतलब ग्रीक वाल, वाले जो हैं अपने टेंट को जला दिए थे और वो लोग वहाँ से रवाना हो गए थे। मतलब रवाना मतलब Troy की नज़रों में वहाँ से चले गए थे। आई बात समझ में, वो लोग कहीं पे जाके छुपे थे और एक ग्रीक वाल, एक ग्रीक आदमी को वहाँ पे छोड़ दिया गया था। वो इसलिए छोड़ा गया था क्योंकि जो बड़ा सा हॉर्स था ना, उसको वो लोग अपने गेट के अंदर ले जाए, इस बात को मनवाने के लिए एक ग्रीक को छोड़ दिया गया था। ठीक है, कि ये सब मनगढ़ंत कहानी कह के कुछ भी करके आगे आपको पता चलेगा। चलिए हम पहले पढ़ते जाते हैं कि मतलब वो आदमी को छोड़ा गया था कि वो जो घोड़ा तो बनाया गया था ना, उसको अंदर जाने की इजाज़त दे, उनको मनवा ले Troy को, ट्रोजन को। Next day the Trojans woke up. Trojan मतलब बच्चों ध्यान रखना, Troy सिटी के रहने वाले, ठीक है। नेक्स्ट डे ट्रोजन्स जो है वो लोग जागे, expecting to go out and fight as they had done for the past ten years. वही हर सा, हर बार की तरह दस सालों से जो लोग करते आ रहे थे, रात को सोते थे, सुबह उठते थे, फिर तैयारी वारी करके फिर लड़ाई के लिए आते थे बाहर। उसी तरह ये लोग आए अगले दिन, ऐसे ही ये लोग आए लड़ाई के लिए। What delight and surprise they felt at the sight they saw on the seashore outside the walls. It seemed that the long siege was over at last. उन लोगों को क्या सरप्राइज हुआ, वो लोग देखे अरे क्या नज़ारा है बाहर, समुद्र के किनारे इतना ज़बरदस्त नज़ारा उनको दिखा। आ, अपने वॉल के बाहर उन लोगों ने ये देखा, सरप्राइजिंग था ना। वो लोग का टेंट जला दिया था उन लोगों ने, खुद से जला दिया था और वहाँ से चले गए थे। वो चले तो नहीं गए थे, छुपे थे जाकर कहीं दूर पे, ठीक है। वो एक ट्रिक था इनके ऊपर अटैक करने का, मतलब थोड़ा धोखे से। पर Troy वालों को क्या पता, वो तो बड़े खुश थे। The tents had been burnt, tent जल चुका था। The shore was deserted, और जो समुद्र का जो किनारा है ना वो गंदा हो गया था क्योंकि उनका टेंट जल गया था ना, तो राख वगैरह सब सी के साइड में सब जा रहा था। The Greek ships had all gone, Greek का शिप पूरा जा चुका था, ठीक है। ऐसा सिर्फ Troy के नज़रों में था। It's, it's peace at last, they cried and opened wide their gates and came out in large numbers on the plain.
देखो अब क्या हुआ, ये लोगों ने चिल्लाया कि, कि इट्स पीस, अरे ला-, मतलब इन्होंने चिल्लाया ऐसे कि लास्ट में शांति हो गई, शांति, पीस, वाव। इन लोगों ने क्या किया, और दरवाज़ा जो बड़ा सा दरवाज़ा था वाइट गेट, उसको खोल दिया, ओके, और came out in large numbers, और सबके सब बहुत भारी मात्रा में बहुत सारे Troy सिटी के जो मेंबर्स थे, अ, सब जो सिटीजन्स थे वहाँ के, सब मैदान में बाहर आ गए, गेट के बाहर, खुशी खुशी, okay. To be free again to go where they please, और आज़ाद हो गए थे, जहाँ उनका मन करे, जहाँ जी चाहे, जी चाहे वहाँ आने जाने का मन, वो जा सकते थे, मतलब अंदर बाहर कहीं पर भी। Then they saw on the sand the huge wooden horse. तभी वो लोग सैंड पे, जो जैसे जो रेती है उस पे एक बड़ा सा लकड़ी का घोड़ा देखा। They gathered round it in astonishment. वो लोग बड़े आश्चर्य से घोड़े के चारों तरफ घेर लिए, देखने लगे क्या है क्या है, ये कितना विचित्र घोड़ा है, कैसा घोड़ा है, कहाँ से आया है, ऐसे ये लोग सोचने लगे। For it was indeed a wonderful piece of work. और ये वास्तव में ज़बरदस्त एक मतलब एकदम वंडर कर देने वाला, अमेज कर देने वाला ये, उम, ये पीस ऑफ वर्क है। आई बात समझ में, मतलब ये भाई बहुत ही स्किलफुल वर्क है ये, ठीक है, कैसे बना है, कहाँ से आया है, ये सब लोग सोच के उसको घेर लिए थे। As they were wondering how the horse had been built and why it had been left behind, they found a Greek with his hands tied together lying under it. अब ध्यान देना, जैसे कि ये लोगों ने जब घोड़े को चारों तरफ से घेर लिया, उसको देख रहे थे कि कैसे बना है, उसकी बनावट वगैरह देख रहे थे, तो ये सोच रहे थे कि, आ, why it had been behi-, uh, it had been left behind, they found a Greek. ये क्यों छोड़ दिया गया है? उन लोगों को ल-, लगा कि ये घोड़ा किसी ने छोड़ दिया ला के बना के, इतना अच्छा क्यों छोड़ा गया है, इनके दिमाग में आ रहा था। और उनको एक ग्रीक भी मिला जो कि उसी के नीचे पड़ा था, उसको ज़ोर से एकदम टाइटली हाथ से पकड़ा था, ओके, उसी के नीचे वो, उस बड़े ही से घोड़े के नीचे वो था, उसको एक ग्रीक को उन लोगों ने पहचान लिया, अरे ये तो ग्रीक है, ओके। Troy वालों ने देखा। When the Trojans dragged him out, the man pretended to be very frightened of them. जब Troy सिटी वालों ने, जब वहाँ के जो सिटीजन है Troy वाले, मतलब ट्रोजन्स लोग ने उसको खींचा घसीटा बाहर कि चलो बाहर निकलो तुम, तो उस आदमी ने, मतलब ग्रीक ने, उस ग्रीक आदमी ने बहाना किया डरने का, बहुत डरने का उसने नाटक किया। When he was commanded to tell him, them why the Greeks had gone and why they had left this horse behind. इतना हम देख लेते हैं पहले। When he was commanded, जब उसे आदेश दिया गया, उसे ये आदेश दिया गया कि, अ, ये कहने के लिए कि ग्रीक लोग यहाँ से क्यों चले गए, अ, वाद, हाँ, ग्रीक लोग यहाँ से क्यों चले गए और ये घोड़ा क्यों छोड़ दिए यहाँ पर, ऐसा, ठीक है। तो he pretended to tremble very Very much and refused to speak. तो उसने बताने से मना कर, मतलब मना किया, ऐसा नहीं कि मैं नहीं बताऊंगा, ऐसा नहीं बोला, मतलब नहीं बताया उसने, इनकार कर दिया। When at last they threatened, बाद में उन लोगों ने ना बहुत उसको धमकी दिया जान से मारने की, लिखा है ना टू किल हिम, उसको जान से मारने की धमकी दी, मतलब he spoke and told them this false tale, मतलब तुम बताओ ना तुमको हम लोग जान से मार डालेंगे, मतलब तुम सब राज जानते हो, बताओ ये क्या राज है, इतना बड़ा घोड़ा कहाँ से आया, ग्रीक वालों ने रातों रात ये लोग चले कैसे गए, ये सब तुम जानते हो, तुम बताओ, नहीं बताओगे तो हम लोग तुमको जान से मार डालेंगे। ओके, तो उसने एक झूठी कहानी गढ़ दी। ओके, कॉक एंड बुल स्टोरी, मतलब मनगढ़ंत कहानी उसने एक बना दी, झूठी कहानी। और क्या कहानी बनाया चलो देखते हैं, बहुत मज़ेदार है। The Greeks are tired of the long war and have sailed away in their ships, he said. उसने बोला कि ग्रीक लोग बहुत थक गए थे, इतने लंबे लड़ाई से वो थक गए थे और अपना शिप लेकर यहाँ से रवाना हो गए, चले गए, भाग गए। But they are afraid of the long voyage home too, and so they have made this horse and left it as an offering to the god of the sea. और क्योंकि ये बहुत दिनों बाद समुद्री यात्रा के लिए जा रहे थे अपने घर के लिए, तो समुद्र देवता को, मतलब गॉड, समुद्र के जो गॉड है उनको, जैसे एक चढ़ावा होता है ना, बोलते हैं ना उनको लड्डू चढ़ाएंगे भगवान जी को, ये करेंगे, ऐसे ही उन लो-, यहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ कि सी के गॉड को इन लोगों, इन लोगों ने एक हॉर्स बना के ऐसा चढ़ावा किया है कि वो आराम से कुशल कुशल अपने घर पहुँच जाए, उनको मतलब वो ब्लेस्ड हो जाए सी गॉड के through. They wanted also to kill me and offer me, अभी वो बता रहे हैं, उसकी कहानी चालू है अभी, देखो इन्वर्टेड कॉमा यहाँ बंद है, ठीक है। दे वांटेड, हाँ वो लोग मुझे भी मारना चाहते थे जान से, as as a sacrifice to the sea god, but I escaped and hid from them. बोल रहा है वो आदमी ग्रीक का, बोल रहा है कि वो लोग तो मुझे भी गॉड को चढ़ाने वाले थे, चढ़ा मतलब उसको बलि देने वाले थे, आई बात समझ में। तो मैं तो कैसे भी जान बचाकर अपना आया, छुप गया मैं उनसे, अपने, अपने आप को मैंने छुपा लिया। But why did the Greeks make such a huge horse? Some of the Trojan asked, कुछ ट्रोजन्स लोगों ने पूछा, मतलब कुछ Troy सिटी के लोगों ने पूछा कि अच्छा ये बताओ कि इतना बड़ा घोड़ा क्यों बना दिया उन लोगों ने। And the cunning Greek made this reply, वो जो चालाक आदमी जो था ग्रीक, एक आदमी जो वहाँ पर जो ये सब बता रहा है ना, ऊपर की कहानी मनगढ़ंत कहानी बताया ना, वो अब जवाब दे रहा है, कह रहा है कि if they had made a smaller offering, कह रहा है कि अगर वो लोग छोटा सा चढ़ावा देते, छोटा घोड़ा बनाते, ठीक है, तो you might have taken it into your city, तो आप लोग उसे अपने सिटी में लेके चले जाते।
आई बात समझ में? मतलब अगर वो छोटा घोड़ा बनाते ऑफरिंग के लिए, सी गॉड को, को चढ़ाया था ना बड़ा सा घोड़ा बना के, ऐसा उसके हिसाब से, ठीक है, बता रहा है, मनगढ़ंत कहानी बता रहा है। तो अगर छोटा बनाते तो आप लोग अपने सिटी में लेके घुसा लेते, उसको ले लेते आप लोग। Then the luck would have gone to the Trojans and not to the Greeks. तो ये तो भाई फिर आपको फिर आशीर्वाद लग जाता, ओके, तब तो उन लोगों को लगता नहीं। आई बात समझ में? ओके, लिखा है ना यहाँ पे, then the luck would have gone, तब तो ये लक चला जाता ट्रोजन्स को, and not to the Greeks, Greeks को नहीं जाता। That is why they made it too big to go inside your gates. इसके लिए इन लोगों ने इतना बड़ा साइज का घोड़ा बनाया है जो कि गेट के अंदर घुस ही ना सके। ओके, समझ में आ रहा है? आगे चलते हैं। The Trojans were delighted to hear this. The Greeks have gone, they said, and the walls are no longer necessary. अब देखिए, ट्रोजन्स जो वहाँ के लोग थे, Troy सिटी के जो लोग थे, बहुत खुश हुए, सुनकर तो बहुत खुश हो गए। ग्रीक चले गए, मतलब the Greek have gone, Greek चले गए, उन लोगों ने बोला ग्रीक चले गए। And the walls are no, अब वॉल्स रहना ज़रूरी नहीं है, इतना लंबा, अब ये इतने दिनों से इतना बड़ा दीवार था, अभी इसकी ज़रूरत नहीं है। तो let us make a hole in the wall and drag the horse in. चलो इस वॉल से एक बड़ा सा होल करें और घोड़े को अंदर घसीट ले चले। ठीक है, इन लोगों को बहुत ही वो अच्छा लग रहा था घोड़ा। उनको क्या पता था घोड़े के अंदर बड़े बड़े सोल्जर हैं, बड़े बड़े खिलाड़ी इसके अंदर है। खिलाड़ी नहीं, मतलब जैसे कि warrior. Okay, their wise priest warned them not to do so. It may be a trick that will ruin us, he said. उनका एक बुद्धिमान पुजारी उन लोगों को वार्न किया कि ऐसा मत करिए, मतलब दीवार को छेद मत करो, दीवार को होल मत करो बड़ा, क्योंकि ये कुछ ट्रिक हो सकता है जिसकी वजह से हम लोग बर्बाद हो सकते हैं। ठीक है, ओके, हम लोग रुइन हो जाएँगे, बर्बाद हो जाएँगे। You will bring disaster on the city if you break down the walls. उन्हें, उन्होंने ये भी बोला कि अगर तुम दीवार को तोड़ोगे तो तुम लोग ये बहुत बड़ा डिजास्टर ला दोगे, बहुत बड़ी कयामत, बहुत बड़ा डिस्ट्रॉय हो सकता है। But they were so excited that they paid no attention to his words. लेकिन Troy सिटी के लोग तो भाई इतने एक्साइट हो गए थे कि वो सब कुछ भूल गए थे, वो उनके वर्ड्स को ध्यान नहीं दिए। वो प्रीस्ट जो कुछ बोल रहा था उनके शब्दों पे ये सब Troy के रहने वाले जो हैं अटेंशन नहीं दिया। They broke down part of their strong wall in order to drag the horse in. इतने स्ट्रॉन्ग वॉल का कुछ पार्ट उन लोगों ने तोड़ डाला उस घोड़े को अंदर घसीट के ले जाने के लिए, ड्रैग करने के लिए। चिल्ड्रन, आपको समझ में आ रहा है ना? Okay, very good. All that day the Trojans feasted and drank and celebrated. All that day, पूरे दिन ट्रोजन्स फीस्टेड, लोगों ने ट्रोजन के मतलब Troy सिटी के जो लोग हैं जिसको हम ट्रोजन बोल रहे हैं, उन लोगों ने दावत दिया, शराब पिया, खूब सेलिब्रेशन किया।
After their celebration they went to sleep and slept soundly. अपने सेलिब्रेशन के बाद वो लोग सोने चले गए और गहरी नींद में सो गए, मतलब स्लेप्ट साउंडली मतलब गहरी नींद में चले गए। But that day was rejoicing was soon followed by a night of terror and death. अब देखिए ये जो रिजॉइसिंग मतलब ये जो आनंद का जो दिन था, followed by a night of terror and death. Terror, terror मतलब आतंक और मृत्यु को फॉलो किया। मतलब कहने का ये है बच्चों कि आनंद भरा दिन अब जो है रात उसका बदल गया किसमें, आतंक और मृत्यु में। आइए देखते हैं ये कैसे होता है। बुरे काम का बुरा नतीजा। The Greek ships had not sailed far. Greek ship दूर नहीं गई थी, वो लोग तो गए छुपे थे ना, जैसा कि मैंने शुरू में बताया था आपको। As soon as they were hidden by an island they had lowered their sails and dropped anchor and waited for the night. और जैसे ही ये लोग एक आइलैंड पे पहुँचे, वहाँ अपने आप को ये लोगों ने छुपा लिया और अपना जो, जो शिप है वो उसका जो एंकर है, एक उसका जो हुक होता है शिप का, एक जगह साइड में से लगा दिया और रात भर इंतज़ार किया। इंतज़ार किस लिए, उनको वापस भी तो आना था। ऐसे ऐसे जा रहे थे, अब उनको यू टर्न मारना था, उनको वापस आना था, रात को Troy सिटी पे अटैक करना था। गॉट इट? ओके, आगे चलते हैं। In the darkness the fleet, fleet मतलब बच्चों जो, अ, बच, वो फ्लीट मतलब होता है, अ, बड़े बड़े शिप का समूह। आई बात समझ में? हाँ तो सुनिए, in the darkness the fleet sail back. ये लोग रात में क्या किए, अपना वापस बोट चलाने लगे, अपना शिप चलाने लगे। And the leading ship which was Agam, Agamem, Agamemnon's bore, Agamemnon जो था वो इन लोग का लीडर था। आई बात समझ में? तो bore a red light high on its mast. तो एगामेमनन का जो लीडर, जो ये जो लीडर है ना, इस लीडर का, इस लीडर का, ओके, ये जो शिप जो आ रही थी ना, एक शिप को लीड कर रही थी। कहने का मतलब मेन जो ये लीडर है ना, ये लीडर का एक और शिप था, ठीक है, वो शिप आगे आगे जा रही थी और जो मेन शिप थी वो पीछे थी। तो मेन शिप इस, इस शिप को फॉलो कर रही थी और ये वाला जो शिप है ना वो एगामेमनन का था, ठीक है, जो कि लीडर था इसका। ओके, तो ये शिप जो मेन था इसका ये फॉलो करते जा रहा था। और इसी शिप पे जो आगे वाला जो शिप था ना, इसके ऊपर ये लोगों ने बड़ी सी एक लाइट टांगी थी, ठीक है, एक लाइट लगाई थी। ओके, फिर क्या हुआ, the Greek who was watching for the return of the fleet crept to the wooden horse. Wait a minute, हाँ, हम्म, देखिए, the Greek who was watching for the return of, वो जो ग्रीक जो वहाँ पर एक आदमी जो छोड़ दिया गया था जिसने कहानी बना के बताई थी, उसकी बात अब यहाँ पे हो रही है। वो देख रहा था उनको वापस आने का, जो फ्लीट जो समूह था पूरा, उसको वापस आने को वो इंतज़ार कर रहा था, ठीक है। तो फिर क्या हुआ, एक सेकेंड, हाँ हाँ, crept to the wooden horse and gave the signal. और क्रेप्ट मतलब ऐसे रिंग कर चढ़ गया, वो लकड़ी के घोड़े पर चढ़ के खड़ा हो गया और एक सिग्नल दिया, ठीक है। The side of the horse open, the side of the horse open, the Greeks signal दिया तो अब ओपन हो गया घोड़ा जो लकड़ी का था, एक साइड से वो ओपन हो गया। The Greeks climbed out and open the gates. जो उसमें कुछ ग्रीक्स जो मेन मेन जो वॉरियर थे उसके अंदर जो छुपे थे वो लोग बाहर आ गए और उनका गेट भी खोल दिए। किसका गेट? Troy सिटी का जो बड़ा सा गेट था, जो बहुत खुश हो गए थे वो लोग ना, एकदम बिंदास हो गए थे। तो उसके उन लोगों, वो जो घोड़े के अंदर थे ग्रीक, वो बाहर आए और उनके गेट को भी उन लोगों ने खोल दिया, Troy के गेट खोल दिया। The whole Greek army entered the sleeping city immediately. The Greeks set fire to houses and the towers and the palaces and began to burn and kill. और पूरी पूरी जो आर्मी है घुस गई। एक सेकंड बच्चों, ये क्या हो गया? हम्म, ओके, तो वो लोग ने क्या चालू कर दिया बच्चों, पूरा का पूरा पूरी आर्मी जो ग्रीक है घुस गई, सो रही थी पूरी Troy सिटी, वो तुरंत फटाफट घुस गई अंदर, आग लगा दी हाउसेस, पूरे घरों में, टावर्स पे, महलों में आग लगा दी और सब जान से मारने लगे सबको, ठीक है। अब देखिए आगे, ये इसके लिए इस चैप्टर का नाम ये है the fall of Troy. Troy was filled with a sight of leaping flames. अब हमारा चैप्टर खत्म होने ही वाला है, ओके। अब देखिए, तो ये देखिए, Troy was filled with sight of leaping flames and the sound of the shouting and the noise of weapons and the cries of weeping women. देखो बच्चों, आग की लपटें जो है ना ऊपर पर जा रही थी, उससे पूरा भर गया। आग की लपटें, लीपिंग फ्लेम्स, ऐसे लपटें ऐसे ऊपर पर जा रही थी, लौ उसका जो है, और शोर, बहुत चीख आवाज़, जो हथियार चलाने का आवाज़ रात के सन्नाटे में बहुत तेज़ तेज़ से आ रही थी, ओके। और औरतों की रोने का, चिल्लाने का, चीखने का आवाज़ पूरा रात पूरा एकदम से उस आवाज़ एकदम पूरा शोर शोर भर गया एकदम से। The sleeping Trojans sprang out of their beds, और सो, जो सो रहे थे ट्रोजन्स, Troy सिटी के जो लोग सो रहे थे ना, वो उछल पड़े बिस्तर से एकदम कि अरे ये क्या हो गया। But they were taken by surprise, उनको तो बहुत बड़ा सरप्राइज लगा, बहुत, कि ये सब क्या होने लगा, अभी तो सेलिब्रेशन चल रहा था, ये क्या हो रहा है। Their enemies were right inside their walls, उनके दुश्मन दीवार को क्रॉस करके अंदर आ चुके थे। And many of their Trojans were killed before they could put on their armour and seize their weapons.
Their enemies, अच्छा, एंड मैनी, बहुत सारे ट्रोजन जो हैं वो लोग मारे गए इससे पहले कि वो लोग अपना आर्मर, अपना कुछ हथियार लेते, कुछ औजार लेते, वेपन वगैरह सब लेते, उससे पहले वो मार दिए गए। ठीक है, इसलिए बोला जाता है दुश्मन को कभी भी कमज़ोर नहीं समझना चाहिए। A bright light lit up the night sky as palaces and houses, temples and towers went up in the in flames. देखो जब आग सब कुछ जल रहा था ना, तो उसकी जो लपटें हैं ना ऊपर ऊपर आसमान में जा रही थी। ओके, पैलेस से, पैलेस से और जो महल है, घरों से, टेंपल से, टावर से, सब ऐसे निकल निकल के फ्लेम बाहर ऊपर ऊपर जा रहे थे, आकाश पर छू देंगे सब लोग। ठीक है, the Trojans fought as well as they could. Trojans इतना मतलब वो लड़े जितना वो लड़ सकते थे लड़े, but it was in vain, लेकिन ये सब व्यर्थ था, बेकार था, क्योंकि बहुत देर हो चुकी थी इसके लिए। Old King Priam was killed. Priam याद रखना, प्राइम कौन था? प्राइम वो जो, जो लड़का चुरा के लाया था हेलन को ना, हेलन को जो लेकर आया था उसके डैडी थे। ठीक है, प्रायम Paris का, Paris का डैडी प्रायम। ओके, वो क्या किया, वो क्या किए गए, मारे गए। With all his brave sons, अपने सारे बहादुर बच्चों के साथ वो भी मारे गए। हेक्टर्स वाइफ, हेक्टर तो पहले ही part 1 में मारा, मार दिया गया था, उसकी wife, okay, Hector's wife and his old mother and sister were carried off as slaves by the conquerors. Conquerors मतलब जो लोगों ने जीत हासिल की थी, ओके, तो मतलब ग्रीक वाले लोगों ने, उन लोगों ने हेक्टर की वाइफ को और मम्मी को, उनकी, उनकी बहन को क्या किया, उनको दास बना लिया, ओके, स्लेव, दास बना लिया। Their fate was in contrast to Helen's when king, आगे चलते हैं पहले रुकिए, हम्म, their fate was in contrast to Helen's. देखो उन लोग का किस्मत हेलन के कॉन्ट्रास्ट था, मतलब एकदम उलट, एकदम उल्टा। व्हेन किंग, देखिए when king Menelaus, king Menelaus याद रखना, किंग मेनेलस की ही वाइफ हेलन थी। King Menelaus rushed through the city looking for her and found her in her palace. King Menelaus जो है, मेनेलस जो है, आ, ये सिटी में, सिटी में जो घुस गया था, ढूंढ रहे थे उसको, अपनी वाइफ को ढूंढ रहे थे हेलन को, उसने पाया महल में, उसको उसके महल में पाया, मतलब हेलन अपने महल में थी, अब उसका महल हो गया था ना, तो उसको पाया, उसको देखा, तो सुनो उसका क्या होता है, शी हंग हर हेड, ऐसा अपना सिर ऐसे लटकाई थी, ओके, इन शेम, शर्म के मारे ऐसे मतलब मुंडी सा एकदम झुका दी थी, एंड सॉरो, शेम और मतलब शर्म और दुख से। As she faced her former husband, former husband मतलब भूतपूर्व, मतलब पहले का जो पति था, ठीक है, उसके सामने जब वो आई ना तो एकदम शर्म और दुख से अपना मुंडी ऐसे एकदम ऐसे लटका ली थी ऐसे। हर वॉइस वॉज चोक्ड, ऐसे उसकी आवाज़ एकदम से जैसे जिसे गला घुटे ना वैसे आवाज़ ही नहीं निकल रही थी। With emotion and she could not speak. Emotion से उसका गला एकदम से भरा हुआ था, एकदम बोल नहीं पा रही थी कुछ भी। But Menelaus forgave her and she went back with him. But Menelaus उसे माफ़ कर दिया और वो उसके साथ वापस गई। For it was only Aphrodite, Aphrodite, Aphrodite देखो वहाँ की ग्रीक की एक गॉडेस, ठीक है। यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि ये सब सिर्फ एफ्रोडाइट, गॉडेस एफ्रोडाइट की वजह से हुआ कि उसने क्या कर दिया था, एफ्रोडाइट ने, गॉडेस एफ्रोडाइट ने क्या कर दिया था, who had turned her heart away from her home and her husband and her child, जिसने हेलन का दिमाग, उसका जो दिल है, अपने बच्चों से, अपने घर से, अपने हस्बैंड से दूर कर दिया था, मतलब दिमाग उसका घुमा दिया था। इसकी वजह से वो उसके साथ वो फुसला दिया, अम, Paris ने फुसला दिया और उसके साथ चली गई। कहने का मतलब ये था कि गॉडेस एफ्रोडाइट जो है इसने ही दिमाग को घुमा दिया था हेलन का, इसकी वजह से ये यहाँ पर आई थी। When morning came, nothing was left of the proud, rich city that had resisted attack for 10 years. अच्छा, अब देखिए, जब सुबह हुई तो कुछ भी घमंड करने के लिए नहीं बचा था, प्राउड करने के लिए कुछ भी बचा नहीं था Troy के शहर वालों के लिए। Troy के, Troy सिटी ने बहुत गंदा काम किया था ना, इसके लिए तो इनको अब इनका गुरूर एकदम ख़त्म हो चुका था, कुछ भी बचा नहीं था जिस पे उनको नाज हो, सब कुछ नष्ट हो गया था। Okay, rich city that had resisted attack for 10 year, जो कि, जो कि 10 सालों से ये युद्ध करता रहा था, उस सिटी को सुबह अब कुछ भी गुरूर करने के लिए बचा नहीं था। I hope children आपको ये समझ में आया होगा। आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में भी वीडियोस को शेयर करिए। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।